इसी बीच रूस और ukraine के युद्ध में इस वक्त की एक और बड़ी खबर आपको बता दें, सबसे जबरदस्त लड़ाई कीव में हो रही है, जहां एयरपोर्ट के पास रॉकेट से हमला हुआ है। रॉकेट अटैक से बड़ा धमाका हुआ है और उस धमाके की तस्वीरें आप देख रहे हैं। शहर के बीचों बीच धुएं का ये गुबार आसमान में ऊपर उठता हुआ नजर आ रहा है। लगातार कीव में विस्फोट किए जा रहे हैं, बड़े-बड़े धमाके हो रहे हैं, मिसाइल से हमले किए जा रहे हैं और हर संभव कोशिश यही कि कैसे और नजदीक कीव के पहुंचे और अंदर पहुंचे और इस पर पूरा कंट्रोल करें।
ukraine की राजधानी कीव, आपको बता दें 30 लाख की आबादी कीव की है और सबसे बड़ा सवाल यह है कि 30 लाख में कितने लोग इस वक्त राजधानी में मौजूद हैं, क्योंकि हमने पिछले दो दिन से लगातार शहर छोड़कर जाते लोगों की तस्वीरें देखी हैं। Train station, metro station, car के जरिए छोड़कर जा रहे हैं और सब वेस्टर्न फ्रंट पर जाते दिखे हैं। ukraine के खेरसॉन में रूस का झंडा उतारा गया है, लोगों, लोकल लोगों ने उतारा है रूस का झंडा, रूसी सैनिकों ने लगाया था रूस का झंडा। तो ये खेरसॉन इलाके में जो जनता है, सिविलियन है, वो यहां एक्शन में दिखाई दे रहे हैं। और जिस तरीके से खेरसॉन इलाके में रशियन सेना ने रूस का झंडा लगाया था, उसको उतारते हुए सिविलियंस दिखाई दे रहे हैं। यानी ये सिविलियंस मनोबल है, वो किसी भी सूरत में रशियन झंडे को स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं, जिसकी बात हमारे एक्सपर्ट कर रहे थे। सर, जिस बात पर आप कह रहे थे कि अगर यहां कब्जे में लेता है तो इंसर्जेंसी और मिलिशिया की बात होगी, 18,000 सिविलियंस को हथियार बांटे गए हैं, तो मिलिशिया की भूमिका तो तय हो गई, एक बना दी गई है भूमिका। क्या अब यही तस्वीरें आएंगी civilian versus, uh, Russian forces?
Russian forces.
हाँ बिल्कुल, क्योंकि जिस हिसाब से अगर आप देखें, अ, ukraine में जो ईस्ट बॉर्डर है जो russia के साथ लगता है, उन लोगों की सिंपैथी russia के साथ है। जो पूरा वेस्ट एरिया है उन लोगों की सिंपैथी वो वेस्ट की तरफ ज़्यादा देखते हैं। और जाहिर है कि अगर रशियन फोर्सेस वहाँ ज़्यादा वक्त के लिए रुकते हैं तो इंसर्जेंसी के हालात पैदा हो जाएंगे और इसीलिए रूस जल्दी से जल्दी इस कार्रवाई को ख़त्म करना चाहेगा। अभी मैं एक टिप्पणी इसके ऊपर भी करना चाहूँगा, ये जो हाईराइज बिल्डिंग्स की बात है, अ, मिलिट्री के, अ, जो अगर एनालिसिस किया जाए उसके मुताबिक क्या होता है कि उनको पता है कि ये जो, अ, एयरपोर्ट का इलाका है यहाँ पर घमासान युद्ध होना है, तो उसके आसपास के इलाके ukraine की आर्मी ने खुद ही खाली करा दिए होंगे। और ये भी माना जाएगा कि रशियंस भी ये सोचेंगे कि इन इलाकों का इस्तेमाल फाइटिंग इन बिल्टअप एरिया जब करते हैं तो बिल्टअप एरिया में इनका इलाज, अ, इनका इस्तेमाल किया जा सकता है एज बंकर।
जी।
तो वहां पर ये लोग अपने हथियार फिट करके लड़ाई लड़ सकते हैं। तो इस चीज को मद्देनजर रखते हुए इस किस्म के सीन अभी आप और देखेंगे।
बिल्कुल। और देख पाएंगे। लेकिन सर एक और इंटरेस्टिंग जो हम दिखा रहे हैं वीडियो, जहां पर आप देखिए खुरासान में ही एक वहां के आम नागरिक ने वीडियो बनाया है और इस वीडियो में वो पूरा का पूरा अपना इस शहर दिखा रहा है और इस शहर में दिखा रहा है कि किस तरह से सब कुछ नॉर्मल है और बताया जा रहा है कि जो यूक्रेनियन फोर्सेज है उसने खुरासान में अपनी पकड़ कर ली है। और आपको बता दें जो खुरासान का इलाका है वो साउथ ukraine में पड़ता है, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि यह खुरासान जो इलाका पड़ता है क्रीमिया के बहुत करीब है और साथ ही साथ क्रीमिया के करीबी होने का होने के बावजूद अगर यहां पर वहां के जो आम लोग हैं russia का विरोध कर रहे हैं। दो तस्वीरें देखी, एक रशियन फ्लैग उतार दिया और यहां पर आप देखिए जो तस्वीर है वो बता रही है कि वहां पर हालात क्या है।
इस अमित, इस तस्वीर का महत्व इसलिए भी बढ़ जाता है क्योंकि ये वो खुरासान का इलाका है जहां रूस का कब्जा होने का दावा किया गया था और सिटी सेंटर में एक शख्स यूक्रेनी नागरिक खड़ा होकर एक सेल्फी वीडियो बना रहा है जिसमें दिखा रहा है कि सिटी सेंटर अभी भी सेफ है और वापस यहां पर ukraine का कब्जा है। तो एक परसेप्शन बैटल भी चल रही है कि आखिर जमीन पे हो क्या रहा है और जिन इलाकों को कब्जा करने का दावा रूस कर रहा है वो असल में रूस के कब्जे में है भी या नहीं।
जी। इसी इसी परसेप्शन बैटल की बात सर मैं आप तक लाना चाह रही हूं। Perception battle, psychological warfare, mental strength. देखिए ukraine को मालूम है कि russia के सामने वो टिक नहीं सकता है, लेकिन मेंटली इतने स्ट्रांग है ये लोग कि इंसर्जेंसी, डिमिलिशिया की हम लोग बात कर रहे हैं, उस लिहाज से भी russia के सामने ये चैलेंज होगा कि इनको मेंटली भी ब्रेक किया जाए।
बिल्कुल ये चैलेंज होगा और इसीलिए आप देखेंगे कि सबसे पहले तो इंफॉर्मेशन वॉरफेयर में दोनों साइड से आप देखेंगे कुछ गलत खबरें होंगी, कुछ सही खबरें होंगी, लेकिन दोनों के दोनों परसेप्शन बैटल को अपने फेवर में करना चाहेंगे।
सर मैं इसको सॉरी आपको मैं रोक रहा हूं क्योंकि ये जो वीडियो है हम लोग लगातार बात बात कर रहे हैं ना कि फेक हो सकता है नहीं हो सकता, लेकिन जहां पर एक नागरिक खुद आके बात कर रहा है तो उसको हम क्या बोलेंगे?
और हाँ हाँ।
अगर हम अगर सुना सके, अगर इसका ऑडियो अगर हो तो मैं
चलिए एक और बड़ी खबर आ रही है सर, उसके बाद मैं वापस आपका रुख करूंगी।
नहीं कोई बात
कीव में हमले के बाद रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार जारी है, हाईराइज बिल्डिंग से घायलों को निकाला गया है। अब ये नई इंफॉर्मेशन हमारे पास आई है, उस बिल्डिंग में कुछ लोग थे जो घायल हुए हैं और उन्हें लगातार निकाला जा रहा है और रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार वहां पर यूक्रेनियन फौज द्वारा किया जा रहा है। सर, एक तरफ रेस्क्यू ऑपरेशन हो रहा है, उसकी तस्वीरें सामने आ रही हैं, बिल्डिंग में उस वक्त जो लोग मौजूद थे वो घायल हुए हैं और उन्हें अब यहां से निकालकर किसी सुरक्षित स्थान ले जाया जा रहा है और फर्स्ट एड दिया जाएगा। इसी बीच वो जो परसेप्शन बैटल की हम बात कर रहे थे, इसी चर्चा को आगे उधर कंटिन्यू करते हैं।
नहीं, बिल्कुल अभी जाहिर है कि कोलेटरल डैमेज भी होंगे और परसेप्शन बैटल में दोनों साइड से, और कुछ ऐसा नहीं है कि अगर आप देखिए जिस इलाके में सिविलियन जैसे खुद बन, वीडियो बना रहा है तो बना रहा उसकी पॉसिबिलिटी है, क्योंकि russia ने अभी तक किसी भी सिविलियन को डायरेक्टली टारगेट नहीं किया है, ना ही किसी के साथ कोई मारपिटाई की है।
बिल्कुल।
दो दिन की लड़ाई हो गई है, एक सिंगल केस ऐसा नहीं है जहां पे किसी रशियन सोल्जर ने किसी भी ukraine के किसी भी सिविलियन को
सर उसका सबसे बड़ा एग्जांपल एक आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि जिस बिल्डिंग में, कीव के बिल्डिंग में हमला हुआ था, वहां से आप देखिए कि जो रेस्क्यू ऑपरेशन में फायर ब्रिगेड के लोग थे और जो वहां पर हेल्थ के जो हेल्थ सेक्टर के जो लोग हैं, वो एम्बुलेंस के जो लोग हैं, उनको लेकर आ रहे हैं बाहर। यहां पर हमने देखा था यूक्रेनियन आर्मी पहुंची थी, तो यहां पर जो पुलिस वहां की है वो नजर आ रही है, वहां पर जो फायर ब्रिगेड या फायर फायर स्टेशन की जो टीम है वो नजर आ रही है, वहां पर जो हेल्थ वर्कर्स है वो नजर आ रहे हैं, वहां के जो यूक्रेनियन फोर्सेज वो नजर आ रही है। तो साफ जाहिर होता है कि फिलहाल जो शहर के अंदर जो हम कह सकते हैं कि एक जो सिस्टम होता है वो कोलैप्स नहीं किया है रशिया ने, उसका जो टारगेट है सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल जो सेटअप है और जो मिलिट्री सेटअप है उसको वो टारगेट कर रहे हैं।
Це проспект Лобановського зараз пролунав вибух.
और इसका सबसे बड़ा आप एग्जाम्पल इस वक्त देख रहे हैं कि जिस बिल्डिंग में हमला हुआ था वहां से देखिएगा, हमने आपको थोड़ी देर पहले दिखाया था रेस्क्यू के लिए लोग पहुंचे थे, अब देखिए वहां से घायल लोगों को बाहर निकाला जा रहा है।
Це проспект Лобановського зараз пролунав вибух, блядь.
तो साफ सी बात है कि उस बिल्डिंग में लोग मौजूद थे और जब डैमेज कितना हुआ है देखिए कि उस बिल्डिंग में करीब 40 माला ये बिल्डिंग नजर आ रहा है, 40 फ्लोर्स इसमें है और जो इंपैक्ट हुआ है वो लग रहा है कि 15 से 20 के बीच में हुआ है, जहां से करीब करीब 4 से 5 फ्लोर पूरी तरह से तबाह हो गए हैं और उसमें जो डैमेज बहुत मेजर हुआ होगा।
Це він навпроти нас. Ми в епіцентрі.
सबसे बड़ी बात होगी कि यहां पर बाकी अगर लोग रहे होंगे, अब तो मलबा जब हटेगा तब पता लगेगा कि आखिरकार कितने लोग बाहर निकले हैं।
Це проспект Лобановського зараз
सर मनीषा,
मनीष
मैं
пролунав вибух, блядь.
ये ये आ, मैं बता दूं, अभी जो तस्वीर ऑफिशियली आ रही है उसके मुताबिक ये मिसाइल अटैक था और बिल्कुल पिन पॉइंट टारगेट किया गया और इसमें साथ वो पूरा एमिंग है जो उसका पूरा प्रोजेक्टाइल है वो उसमें दिखाई दे रहा है और ये बिल्कुल टारगेटेड अटैक किया गया था क्योंकि उसकी वजह ये थी कि ये इनपुट उनको के पास था कि मिलिट्री इंस्टॉलेशन जहां पे आपको धुआं निकलता हुआ दिखाई दे रहा है वहां पे बिल्कुल उसी तरीके से वो फायर करते हुआ मिसाइल आया और फिर उस एरिया को पूरी तरीके से उसने डिस्ट्रॉय किया। हालांकि इनिशियली कहा गया था कि पूरी बिल्डिंग खाली है क्योंकि यहां पर एक मिलिट्री इंस्टॉलेशन के तौर पर कोई ऐसा बताया गया कि वहां पर कुछ लोग थे और वो एक कुछ ऑपरेशंस की गतिविधि वहां पे चल रही थी, एंटी एयरक्राफ्ट वेपन सिस्टम और आसपास के एरिया में इंस्टॉल किया हुआ था, तो इसी वजह से उसे टारगेट किया गया।
Це проспект Лобановського зараз.
जनरल साहब, हम आपसे समझना चाह रहे हैं,
हाँ, यही मैंने मेरा पहला असेसमेंट था अगर आपको याद हो तो।
हाँ सर बताइए, बताइए, आप बताइए सर।
हाँ।
हाँ।
आप बिल्कुल सही हैं। जनरल साहब, हम आपसे समझना चाह रहे हैं, एक वेस्टर्न परसेप्शन ये है कि Russia is the aggressor, Russia ने एक
जी आप बिल्कुल पवन, इस पर भी बात करेंगे। इस बीच ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें आप देख रहे हैं, मिसाइल अटैक की ये तस्वीरें आप देखिए, आसपास बिल्डिंग्स नजर आ रही हैं और किस तरह से मिसाइल वहां पर फायर होता है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।